Hello students welcome back आज हम marathi का सिक्स स्टैंडर्ड का marathi लेंगे। फोर्टीन्थ लेसन Appajiche Chaturai. सो स्टूडेंट्स, Appajiche Chaturai ये नोट्स है, आज हम नोट्स डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट आता है शब्दार्थ यानी कि मीनिंग्स। तो जो यहाँ पर मीनिंग्स है यानी विथ इंग्लिश यहाँ पर मीनिंग दिया गया है। सो चलिए मीनिंग्स देखते हैं पहले। फर्स्ट, चतुर हुशार यानी कि क्लेवर, चवदार चविष्ट डिलीशियस, आस्वाद चव यानी टेस्ट, कुजून नासून यानी स्पॉइल्ड यानी जो खराब हो गया, निकृष्ट यानी हलक्या दर्जाची इंफीरियर, मध्यम मधली यानी कि मीडियम, उत्कृष्ट उत्तम, उत्कृष्ट उत्तम का मतलब है एक्सेलेंट, लवचिक यानी नाजुक फ्लेक्सिबल, जो डेलिकेट होता है उसे फ्लेक्सिबल का है, जो आसानी से बेंड हो जाता है। अब यहाँ पर हम आए हैं नेक्स्ट गद्य यानी यहाँ पर पैसेज दिया है हमें, अ, टेक्स्ट बुक में, in marathi text book six standard और page number thirty nine and forty we can see, यानी पेज नंबर थर्टी नाइन से लेकर फोर्टी तक का यहाँ पर पैसेज मार्क किया है। तो उतने ही पैसेज में से यानी उतने ही गद्य में से हमें पूरा आंसर्स इसका मिल जाएगा। सो, अ, देखते हैं प्रश्न वन, खालील गद उतारा वाचून प्रश्नांची उत्तरे लिहा। फर्स्ट यहाँ जो पैसेज है कहाँ से स्टार्ट हुआ है, खूप जुनी गोष्ट से यहाँ पर डॉट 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 हा तिसऱ्या मूर्तीचा अर्ध होय। पेज नंबर पान क्रमांक यानी कि thirty nine on and one forty. So page number thirty nine and forty पर है। स्टार्ट कहाँ से हुआ है, खूप जुनी गोष्ट से लेकर लास्ट किधर एंड हो रहा है, हा तिसऱ्या मूर्तीचा अर्ध होय। So on page number thirty nine forty आसानी से हमें मिल जाएगा। अब उस पैसेज में से हम यहाँ पर आंसर्स हैं यानी नोट्स से जो हम अब डिस्कस कर रहे हैं। कृति एक यानी कृति अ, खालील आकृति बंध पूर्ण करा। फर्स्ट, विजयनगरचा राजा कृष्णदेवराय। सेकंड, प्रधानाचे नाव अप्पाजी। उत्तरेकडील राज्य कलिंग। कलिंगच्या राजाला हवी असणारी गोष्ट कोबी। फिफ्थ, पहिली मूर्ती निकृष्ट दर्जाची। सिक्स्थ, दुसरी मूर्ती मध्यम दर्जाची। तिसरी मूर्ती उत्कृष्ट दर्जाची। अभी हमने उत्कृष्ट का, उत्कृष्ट का मीनिंग जाना है, उसका मतलब है एक्सीलेंट यानी बहुत अच्छा। Appajiची चतुराई पहा, पहावीशी वाटणारा राजा कलिंगचा राजा। बैलगाडी कलिंग राज्यात पोहोचायला लागणारे महिने तीन महिने। कलिंग राज्यात कोबी घेऊन जाण्याचे साधन बैलगाडी।
नेक्स्ट कृती आ खालील प्रश्नांची उत्तरे एका वाक्यात लिहा। यानी यहाँ पर आंसर इन वन सेंटेन्स है। अप्पाजीचे प्रधान कसा होता? अप्पाजीचे उत्तर अप्पाजी हा प्रधान चतुर होता। सेकंड पूर्वीच्या काळी वाहतुकीसाठी काय वापरत असे? उत्तर पूर्वीच्या काळात वाहतुकीसाठी बैलगाडी वापरत असे। थर्ड अप्पाजींनी बैलगाडीत कशाचे पीक घ्यायला लावले? उत्तर अप्पाजींनी बैलगाडी कोबीचे पीक घ्यायला लावले। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। कृति ई खालील प्रश्नांचे तीन चार वाक्यात उत्तरे लिहा। अभी यहाँ पर तीन चार वाक्यात में हमें उत्तर लिखना है, यानी कि ये लिटिल बिग आंसर है। सो फर्स्ट अप्पाजींनी ताजी कोबी कलिंग देशात कशी पाठवली? यानी अप्पाजी ने जो फ्रेश कोबी है कलिंग देश यानी कलिंग जो देश है वहां पर कैसा लेकर गए? उत्तर अप्पाजींनी बैलगाडीत गाडी गाडीवानाला बसण्यापुरती जागा सोडून बाकीच्या जागेत माती भरायला सांगितले। मातीत कोबीचे बी पेरले। रोज कोबीच्या रोपांना पाणी द्यायला सांगितले। गाडी कलिंग देशात पोचायला व कोबीचे तयार होण्यासाठी तीन महिन्यांचा काळ होता। अशा प्रकारे अप्पाजींनी ताजी कोबी कलिंग देशाकडे पाठवली। यानी कि अप्पाजी ने कलिंग देश में कोबी को कैसा भेजा, यानी कि बैलगाड़ी जो है उसको तीन महीना लगता है कलिंग में जाने के लिए, यानी कलिंग जो जगह है वहां पर जाने के लिए। एंड जो ये कोबी होती है, सो कोबी को भी उन्हें जो कोबी ग्रो होती है उसको भी तीन महीना लगता है। तो इन्होंने ऐसा क्या सोचा, अप्पा जी ने क्या एडवाइस दिया कि बैलगाड़ी को लो, बैलगाड़ी में जब बैठने की जगह होती है वहां पर मिट्टी डाल दो और वहां पर कोबी के बीज डाल दो, बी यानी कि सीड्स डाल दो। और फिर जैसे ही रोज रोज जाते रहोगे तो सुबह के वक्त क्या करना है, यानी बीज जो प्लांटेशन कर रहे हैं, यानी जो कोबीच्या रोपांना है, यानी जो ट्रीज है, तो उसमें क्या करना है, यानी जो बी सीड डाले उसके बाद रोज सुबह पानी डालना। तो क्या ऐसे ही तीन महीने जाते जाते कलिंग पहुंच जाएंगे तो क्या कोबी भी एकदम फ्रेशली ग्रो हो जाएंगी। सो ये आंसर में लिखा था। नेक्स्ट सेकंड आन्सर, Appajiche मते उत्तम माणूस कोणता? तो Appajiche मते उत्तम माणूस कोणता? सेकंड आंसर, यानी कि अप्पा जी के अप्पा जी के ओपिनियन से, अप्पा जी के मत से क्या लगता था कि उत्तम जो अच्छा इंसान है वो कौन है? उत्तम माणूस तो आहे जो अफवा ऐकल्यावर दुसऱ्या कानाकानी कानाकानी सोडून देत नाही किंवा ही दुसऱ्याला सांगत नाही, तर तिच्या खरेखोटेपणाची खात्री करून घेतो. आणि आपण काय ऐकले ते पुर्या ते पुराव्याशिवाय सांगत नाही. यानी कि उत्तम मानुस अच्छा ह्यूमन बीइंग कौन है जो एक यहाँ वहाँ की अफवाह नहीं फैलाता है, यानी इसकी बात दूसरों के कानों में जाकर नहीं बोलता है, या तो किसी के बारे में कुछ दूसरी बात नहीं बोलता है, या दूसरे वाला इसकी कोई बात ऐसा नहीं बोलता है किसी को, वो कौन है? उत्तम मानस है।
तर तिच्या खोरे खट खोरे खोटेपणाची खात्री करून घेतो। आई आपण काय ऐकले ते पुर्या ते पुराव्याशिवाय सांगत नाही, यानी किसी के बुरा नहीं सोचना और किसी को बुरा नहीं बोलना, यानी कि वो कौन है फिर ऐसा जो किसी के बारे में बैड सोचता नहीं है, ना ही कोई बोलता है, तो वो कौन है? उत्तम मानुस है। आगे बढ़ते हैं। कृति ई खालील विरुद्धार्थी शब्द उतारून शोधून लिहा। फर्स्ट कमी फार, मठ चतुर, मंद जलद, बेचव चवदार, दुख सुख। सो स्टूडेंट दिस इज विरुद्धार्थी शब्द। विरुद्धार्थी शब्द का मतलब होता है अपोजिट वर्ड्स। अपोजिट वर्ड्स क्या होते हैं? जो एक दूसरे के बिल्कुल एकदम अपोजिट होते हैं, यानी कि एकदम अलग होते हैं। जैसे कमी फार, मठ चतुर, मंद जलद, बेचव चवदार। बेचव का मतलब क्या है? यानी टेस्टलेस, और चवदार यानी कि टेस्ट वाला। दुख यानी जो अनहैप्पी है, सुख यानी हैप्पी है। कमी यानी कम, ऑफ यानी कि नजदीक, और फार यानी कि बहुत दूर। तो ऐसे ही यहाँ पर ये ऐसा अलग होता है, यानी वो एक से बिल्कुल अलग होता है, जैसे आज कल। So these are called opposite words. विरुद्धार्थी शब्द का मतलब है अपोजिट वर्ड। कृति उ खालील शब्द जोडून नवीन शब्द बनवा। अब यहाँ पर जो वर्ड यानी हमें जो यहाँ पर न्यू वर्ड यानी शब्द मिला है, उस शब्द में से हमें यहाँ पर ऐसे न्यू वर्ड्स उसको ज्वाइंट करना है और उसको एक बराबर प्रॉपर मीनिंगफुल शब्द बनाना है। So students here is the word, यानी जो ये शब्द है वो कौन सा है? फर्स्ट पना। इससे क्या बनेगा? खरेपना, साधेपना, भोळेपणा। सेकंड वन, धनवान, गाडीवान, बलवान। स्वमत प्रश्न। फर्स्ट, तुम्हाला माहीत असलेल्या अन्य राजांची नावे लिहा। अब यहाँ पर क्या है? स्वमत है। स्वमत का मतलब होता है ओपिनियन, यानी पर्सनल ओपिनियन क्वेश्चन होता है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमें क्या पूछा गया है, क्वेश्चन क्या है? तुम्हाला माहीत असलेल्या अन्य राजांची नावे लिहा, यानी कि हमें जो भी महाराज यानी जो भी किंग हो, यानी यहाँ पर जो भी यहाँ पे महाराज है यानी कि राजा है, उनका नाम लिखना है जो भी हमें मालूम है, यानी अन्य यानी कितने भी। सो उत्तर में यहाँ पर कौन सा कौन सा लिखा है? छत्रपति शिवाजी महाराज, महाराणा प्रताप, संभाजी राजे, अकबर, शाहजी राजे, ई। ई यानी का मतलब होता है एक्सेट्रा, इसका मतलब होता है एक्सेट्रा यानी कि और भी बहुत। सो स्टूडेंट्स यहाँ पर कौन कौन थे? छत्रपति शिवाजी महाराज, महाराणा प्रताप, संभाजी राजे, अकबर, शाह, शाहजी और राजे कौन? यहाँ पर अकबर और शाहजी राजे। और कौन है एक और? और है यहाँ पर हम पर्सनल हमारे डाल देंगे Shahu Maharaj. So students now we are done with this lesson discussion of discussion discussion with Appajiche Chaturai. Hope students you understand and like this video. So please subscribe to our channel, like, share and comment, share with your friends and with your classmates. And students, don't forget to check our playlist. Thank you.